बच्चा डिप्रेशन में है या बच्चे डिप्रेशन में यह हम कैसे पता कर सकते हैं तो हमें छोटे-छोटे एक क्यूज मिलते हैं देखिया अगर हम माबाप हैं तो हम अपने बच्चों को रोज देखते हैं और रोज उनके behavior में changes हमको दिखाई देते हैं तो इस behavior change को आपको observe करना है, notice करना है अगर आपका बच्चा screen time जादा यूज कर रहा है मोबाइल में बहुत जादा interested हो गया है suddenly या अपने आपको room में बंद कर रहा है, isolate कर रहा है किसी से बात नहीं कर रहा है घर पर या हमेशा जगड़े, कभी-कभी even aggressive हो जाते है बच्चे जगड़ा करने लगते हैं तो ये सारे कुछ symptoms जो है, वो हम depression के symptoms बोलते हैं ऐसा behavioral change दिखे अपने बच्चे में जो normal नहीं लग रहा तो आपको immediately उससे बात करना चाहिए या school counselor उससे बात करना चाहिए कि मेरे बच्चे को मैं कैसे help कर सकती हूँ या मैंने ये notice किया है, क्या आप बता सकते हैं कि मैं अपने बच्चे की कैसी मदद कर सकती हूँ तो ये सारी चीज़े हम लोग छोटी-छोटी चीज़े अगर notice करेंगे तो हमको पता चलेगा कि हमारे बच्चे mentally safe है या नहीं है